So hello guys, very good morning and welcome back to the new vlog. So अभी अभी मॉर्निंग वॉक पर आए हैं फिर से उसी पॉइंट पर जहां इवनिंग में आए थे, because ये जो ब्यूटी है यहाँ की वो हमने ड्रोन से कैप्चर नहीं की थी, तो सोचा कि जाते जाते इसको आपको परिंदे की नज़रों से दिखा दें, because ये 360 वैली व्यू इससे पहले मैंने कभी एक्सपीरियंस नहीं किया। तो मतलब ऐसा लग रहा था कि इसको एक बार और देख लें, एक बार और निहार लें, मन नहीं भर रहा था, इसलिए फिर से दोबारा आ गए हैं। तो अब आप इस ब्यूटी को ड्रोन की नज़रों से देखिए। कुछ सपने पूरे करने हैं, कुछ मंजिलों से मिलना है, अभी तो सफ़र शुरू हुआ है, मुझे बहुत दूर तक चलना है। सो गाइस, अभी बज गए हैं सुबह के 8:30। हम लोग मॉर्निंग वॉक से वापस आ गए हैं। ड्रोन शॉट आपने देख लिए होंगे, I hope आपको पसंद आए होंगे। और अभी प्लान है कुछ नहा धोने का। सो सबसे ज़्यादा जो मुश्किल होता है पहाड़ों में वो यही है कि नहाना है या नहीं नहाना है। सो सोच रहे हैं कि नहा लें, थोड़े फ्रेश हो जाएंगे और उसके बाद ब्रेकफास्ट करके यहाँ से चेकआउट करते हैं और चलते हैं नैनीताल की तरफ, because यहाँ आए हैं तो नैनीताल तो ज़रूर एक्सप्लोर करेंगे। मेरा 14th time है। आप भी सोच रहे होंगे कि क्या पागल हूँ मैं यार, हर बार यहीं चला आता हूँ, लेकिन मेरा मानना यह है कि माउंटेन्स में लोग आते हैं रिलैक्स करने के लिए, व्यूज़ को एंजॉय करने के लिए। तो वो चाहे फिर मनाली के पहाड़ हों, चाहे वो शिमला के पहाड़ हों, चाहे फिर वो नैनीताल के पहाड़ हों, तो जगह चेंज होनी चाहिए, प्रॉपर्टी चेंज होनी चाहिए, जहाँ आप स्टे करते हैं वो लोकेशन चेंज होनी चाहिए। तो हर बार आपको एक नया यूनिक एक्सपीरियंस मिलता है जो मैं हमेशा फील कर पाता हूँ और थोड़ा कन्वीनियंट होता है। मथुरा, आगरा, दिल्ली से आप इजीली 6 घंटे 7 घंटे की ड्राइव से यहाँ पे पहुँच सकते हैं। और यहाँ का वेदर आप कभी भी 12 महीने आइए हमेशा प्लीजेंट मिलेगा।
सो गाइस, हाँ, नहा धो के रेडी हो गए, ब्रेकफास्ट भी हो गया। अभी टाइम आ गया यहाँ से चेकआउट करने का। मन नहीं कर रहा because जगह सच में बहुत प्यारी है। और मैं फिर से रिक्वेस्ट करूँगा कि आपका प्लान बनता है तो ज़रूर आएँ, कैंप विज़िट करें। और यहाँ की सारी डिटेल आपको मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो आप चेकआउट कर सकते हैं। बाकी अभी चलते हैं, रोहित और भाभी जी भी हमारे साथ जा रहे हैं, तो अभी नैनीताल घूमेंगे, थोड़ा उनके साथ एक्सप्लोर करेंगे, फिर वो आगे अपनी जर्नी कंटिन्यू करेंगे और हम निकलेंगे अपना घर वापसी। और इस वीडियो में आपने देखा होगा हम सैटरडे नाइट निकले थे, कल संडे को यहाँ पहुँचे, पूरा दिन हमने यहाँ पे एक्सप्लोर किया, कैंप में एंजॉय किया, रिलैक्स किया। और आज मंडे है और आज फिर हम फुल डे एक्सप्लोर करेंगे और शाम को यहाँ से निकलेंगे। तो 2 दिन में आप माउंटेन्स वाली ट्रिप, इतनी अच्छी व्यूज़ वाली ट्रिप, और खाते पीते बैठते रिलैक्स करते मतलब एंजॉय कर सकते हैं। ऐसा नहीं कि आपको बहुत ज़्यादा लंबा टाइम चाहिए, आपके पास समय हो, प्रायोरिटी हो आपकी अगर घूमना, तो आप कम समय में भी अच्छे से घूम सकते हैं। सो थोड़ा सा लेट हो गए निकलने में, 10:45 बज गए हैं। पैकिंग वैकिंग सब हो गई है, सामान गाड़ी में डालते हैं और अभी यहाँ से निकलते हैं नैनीताल के लिए। सो आइए सफ़र शुरू करते हैं आज का। और अगर आप बर्ड्स लवर हैं, तो आपको ये जगह बहुत ज़्यादा पसंद आई because यहाँ पे बहुत सारी बर्ड्स हैं, हिमालयन बर्ड्स। और इस तरीके से इन्होंने इनके पीने की, खाने की सारी व्यवस्था की हुई है, जगह जगह पेड़ों पे आपको मिल जाएगा। और finally bye bye nature drops. बहुत ही अच्छी हॉस्पिटलिटी, बहुत ही अच्छा खाना, बहुत ही अच्छी सर्विस, सब कुछ बहुत अच्छा, मज़ा आ गया सच में। सो गाड़ी थोड़ी सी वार्म हो रही है, स्टार्ट करके छोड़ दिया, थोड़ी देर गर्म हो जाएगी because पहाड़ों पे फिर चढ़ना है हमें। और ये है यहाँ कैंप की एंट्रेंस और सब लोग रेडी हैं, पूरी टीम आ चुकी है नीचे। और यहाँ से देख रहे हैं हम एक छोटा सा वाटरफॉल वहाँ पे कहीं, तो अब इतनी हिम्मत नहीं है कि वहाँ नीचे जाके देखें because बहुत ज़्यादा नीचे है। सो गाइज यहाँ से अब नीचे चलते हैं और आप देखिए चढ़ाई। अब ये ब्रेक ले लेके जाएंगे because कहीं ऐसा ना हो डायरेक्ट नीचे ही पहुंच जाए।
सो अभी हम हैं himalyan view point पे। यहाँ से बहुत ही क्लियरली विजिबल हैं सारे पीक्स, नंदा देवी, पंचाचूली और त्रिशूल। मैं कई बार आया लेकिन ये देखने का अवसर कभी नहीं मिला। और यहाँ पे ये टेलीस्कोप से भी आप देख सकते हैं। तो फोटो सेशन चल रहा है, उसके बाद यहाँ से निकलते हैं नैनीताल।
राहुल भाई राइट हैंड पे काटो, राइट हैंड पे, राइट हैंड पे, राइट हैंड पे काटो। हेलो गुड मॉर्निंग, सत श्री अकाल, नमस्कार भाइयों, कैसा लग रहा है? ब्लॉग पे बने रहिए। ब्लॉग मतलब वास्तव में आपकी बार तो जान डाल दी कसम से, मतलब चिड़िया लेकर के आए ना, मजा आ गया। जो भी है ना, इसे भी जग्गू भाई ये पीछे दिख रहे हैं ना जरा, जैसे ये देखो जरे पहले इधर थे, अब इधर निकल आए बाहर चौड़े में। मतलब कसम से यार, इनने जो कबूतर लेके आए ना, कबूतर को कबूतर बना दिया, मतलब जान डाल दी वास्तव में भाई साहब। ब्लॉग देखते रहना, बने रहना। अब की बार तो अमेजिंग ब्लॉग, मतलब कहीं ऐसे ब्लॉग आपको देखने को मिल ही नहीं सकते। क्यों राहुल भाई?
100 रुपये में कितनी तारीफ करोगे?
देखा झूठ कितनी बोल रहे हैं, मतलब ये दे सकते हैं, विश्वास है आपको?
<laughs>
नहीं बताएं, आप बताएं, विश्वास है क्या?
ये आदमी हर चीज के पैसे मांगता है।
रुक जाओ रुक जाओ, मैं कुछ बोलूंगा, रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ, गाड़ी साइड में ले लूं। तो इस वीडियो में मेरी कोई मेहनत नहीं है। सारे जितने भी फुटेजेस, जितने भी शॉट्स, चाहे वो ड्रोन के हों चाहे वो कैमरे के हों, फैजुल भाई, जगदीश सर और राहुल देव सर मेरे साथ तीनों इस बार प्रोफेशनल लोग आए हैं। तो मुझे बिल्कुल कुछ करने की नहीं है, सिर्फ मैं बोल रहा हूँ, सबसे कम मेहनत वाला काम, बाकी सारी मेहनत इनकी है। तो इनकी मेहनत के लिए इन वीडियोस को जरूर एक थम्स अप देना
प्लीज लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना चैनल पे अगर नए हो तो, और पूरे ब्लॉग देखना।
और फैजुल भाई को एक चुम्मी दे देना मेरी तरफ से।
How the Josh! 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 Hello guys, तो हम पहुंच गए अब नैनीताल और ये नैनीताल का आप मार्केट देख सकते हैं। और अभी हम लोग जा रहे हैं पार्किंग की तरफ, वहाँ गाड़ी पार्क करेंगे और फिर करेंगे वोटिंग। तो आप देखिएगा, बने रहिएगा।
सो 12:30 बज गए और naini lake के पास आ गए हम लोग, बैठे हैं अभी। धूप बहुत ज़्यादा तेज़ है तो चुभ रही है थोड़ी सी, और मैं आपको व्यू दिखाता हूँ सामने का। सो बोटिंग की टिकट ले ली है, बोटिंग करेंगे तो 3-3 के सेट में हम लोग 2 बोट में जाएंगे। सो अभी आप देखेंगे अंदर लेक से बाहर का व्यू। सो आप कुछ कहना चाहेंगे? मुझे लग रहा है आप बहुत देर से तरसी हुई आंखों से देख रहे हैं, क्या डर लग रहा है?
धक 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 धक।
आप तो परिचित ही होंगे, एक डरपोक आदमी हमारे साथ जा रहा है। इस बार दूसरी नाव में जाएंगे because multiple camera shots हमें लेने हैं। सो मूड बन गया है अब। और ये नाव निकल चुकी है हमारी पानी के बीचों बीच, और हरा भरा पानी, दोनों तरफ पहाड़ियाँ, और ये करीब 4.5 किलोमीटर की बड़ी झील। ये देख सकते हैं आप ये मछलियाँ। तो गाइज 3-3 है, मैं, देव सर और जगदीश भाई हमारे एक बोट में है, और फैजुल भाई, रोहित और उनकी मिसेस एक बोट में है। 3 लोग ही अलाउड है एक बोट में, तो ठीक है, कॉम्बिनेशन बन गया। अगर वो लोग नहीं होते तो फिर हमें एक को ड्रॉप करना पड़ता। तो बाकी वो बोट भी आ रही है पीछे, वो रही। तो मेरी ले रहे हो, मैं तुम्हारी ले रहा हूँ फोटो। <laughs>
अगर मैं सच बोलूँ तो अगर आपको नैनीताल का सबसे बेस्ट व्यू एंजॉय करना है तो उसके लिए बोटिंग आपको करनी पड़ेगी, because जब आप बोट में होते हैं पानी के बीचों बीच लेक में, और वहाँ से जब आप माउंटेन्स को देखते हैं चारों तरफ, ऊपर नीला आसमान, बादल होते हैं, और जो साइड में आपको पूरी मार्केट, सारे छोटे छोटे मकान, घर और जो कार चल रही होती है सड़कों पे, वो वहाँ से पूरा एक 360 व्यू आपको मिलता है। तो मुझे नहीं लगता कि इससे अच्छा कोई व्यू आपको नैनीताल का देखने को मिलेगा। तो अगर आपको ये एंजॉय करना है तो आपको बोटिंग ज़रूर करनी पड़ेगी।
सो हमारी बोट पार्किंग की तरफ जाते हुए तो किस तरीके से बोट एक दूसरे के अंदर चीरते हुए घुस रही है।
स्लाइड कर करके जा रहे हैं हम। कैसे जंग जीत के आ रहे हैं, कैसे खुश हो रहे हैं।
बस <laughs> डर डर के गया था, बहुत मजा आया। कैसा लग रहा है तुम दोनों को बोलो?
बहुत बढ़िया भाई, बहुत बढ़िया।
सो गाइस, बोटिंग करने के बाद लगी थोड़ी सी भूख, तो पहुंच गए हम सब लोग एक भुट्टे की शॉप पे, जहाँ पे हम सब ने एंजॉय किया गर्मा गर्म भुट्टा, जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बहुत ही ज़्यादा। उसके बाद फिर हमने डिसाइड किया क्यों ना मॉल रोड को एक्सप्लोर किया जाए, तो हम निकल पड़े पहिया पहिया मॉल रोड को एक्सप्लोर करने, because अगर आपको कोई भी चीज़ एक्सप्लोर करनी है तो वॉकिंग से अच्छा कोई भी तरीका नहीं हो सकता। तो हम वॉकिंग करते हुए मॉल रोड को एक्सप्लोर कर रहे थे। तो ऐसे ही हम चलते चलते पहुँचे एक कैंडल शॉप पे। अगर आपको नहीं पता है तो मैं बता दूं, नैनीताल फेमस है अपनी कैंडल्स के लिए, मोमबत्तियों के लिए। तो एक बहुत ही बड़ी शॉप थी जो सिर्फ कैंडल्स की थी। वहाँ पे इतने सारे खूबसूरत डिज़ाइंस थे कैंडल्स के कि देख के मन कर रहा था कि पूरी दुकान पैक करवा लें, लेकिन वो पॉसिबल नहीं था। लेकिन फिर भी सब ने अपने घर वालों के लिए, अपने फ्रेंड्स के लिए गिफ्ट्स देने के लिए वहाँ से बहुत सारी कैंडल्स खरीदी हमने। और उसके बाद फिर हम पहुँचे एक और शॉप पे जहाँ पे वूलन्स काफ़ी अच्छे मिल रहे थे। वहाँ से भी सब ने अपनी फैमिली के लिए, अपने दोस्तों के लिए, अपने घर वालों के लिए वहाँ से कुछ कैप्स वगैरह, शॉल्स वगैरह और भी कुछ चीज़ें वहाँ से परचेज़ की।
बोलेंगे क्यों नहीं, कैमरा ऑन किया है तो बोलेंगे, पांडे जी ज़रूर बोलेंगे। सो अभी समय हो गया है 2। सो थोड़ा बहुत हमने बोटिंग का आनंद लिया और थोड़ा मॉल रोड को एक्सप्लोर किया। ज़्यादा कुछ अभी घूम नहीं रहे because हमारे पास टाइम भी थोड़ा कम है और ऑलरेडी काफ़ी बार हम लोग आ चुके हैं, तो सारा कुछ देखा हुआ है। मेन मेन जो चीज़ें हैं वो एक्सप्लोर कर ली हैं जल्दी जल्दी। तो अभी यहाँ से वापस घर की जर्नी स्टार्ट करते हैं और चलते हैं, because शाम तक घर पहुंचना है और फिर सेलिब्रेट करना है कल अपना बर्थडे भी, यानी कि कल 12 जनवरी है। आप ये वीडियो काफ़ी लेट देखोगे तो जब तक बर्थडे निकल गया होगा, लेकिन फिर भी कल बर्थडे है, वाईफाई इंतज़ार कर रही होगी, तो टाइम से घर भी पहुंचना है। आप समझ सकते हैं घर जाना ज़्यादा ज़रूरी है इस समय।
सो जाते जाते मन किया क्यों ना एक बार लास्ट टाइम पहाड़ों वाली चाय और पहाड़ों वाली मैगी एंजॉय की जाए, because उसका फील कुछ अलग होता है। तो हम सब ने मिल के वो एंजॉय की, उसके बाद फिर अपनी आगे की जर्नी स्टार्ट की।
सो शाम के बज गए हैं 5:30 और हमारी गाड़ी आके रुक गई है वहीं फिर उसी ढाबे पे मुरादाबाद के पास। तो सुबह ब्रेकफास्ट करके निकले थे, तो अभी यहाँ पे लंच करेंगे, भूख लग रही है, थोड़ा सा एक स्ट्रेच ब्रेक मारेंगे, एक कुल्हड़ वाली चाय पियेंगे, उसके बाद फिर आगे की जर्नी कंटिन्यू करेंगे। सो हाउस the जोश?
Hi sir.
Hi sir, आप आवाज़ से समझ जाओ हाई है लेकिन लो है।
Hi sir.
<laughs> तो खाना खाते हैं, एनर्जी बढ़ाते हैं। तो साहब अभी बज गए हैं रात के 10:30। Finally we reached Mathura. So timely cover कर लिया, काफ़ी खींची है गाड़ी बिना रुके बिना किसी रुकावट के, ज़्यादा व्लॉग शूट किया नहीं, तो टाइमली घर पहुंच गए हैं, सेफ एंड सिक्योर, जो कि सबसे इम्पोर्टेंट है। फॉग नहीं मिला। और फैजुल भाई मुझे यहाँ पे लाइट दे रहे हैं <laughs> कहाँ हो? बाकी ट्रिप कैसी रही सो एक बार सब बताएंगे। मज़ा आया?
बहुत अमेजिंग।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
मौज। सो 2 दिन में फुल मौज की हमने, फुल शूट किया है। आपको व्लॉग I hope बहुत पसंद आए होंगे, तो प्लीज़ थोड़ा सा हम सब की मेहनत के लिए एक थम्स अप, अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। अगर मोटिवेशन मिलती है तो आप इस चीज़ को अपनी लाइफ में भी इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। तो बस इसी के साथ गुड नाइट, शब्बा खैर, मिलेंगे आपसे फिर किसी नए व्लॉग में। So bye bye, take care, bye bye बोल दीजिए।
Bye bye.
Bye bye.